देश में हिंदू राष्ट्र को लेकर जिस तरह से मीडिया तमाम तस्वीरें दिखा रहा है, पठान को लेकर मीडिया जिस तरह की, की तस्वीरें दिखा रहा है, उसके बाद जब बात होती है तो बीबीसी डॉक्यूमेंट्री की होती है। लेकिन इन तमाम मुद्दों के बीच में देश में एक ऐसा स्कैम हो गया है जिसके बारे में ना तो कहीं चर्चा है और ना ही कोई बात हो रही है। उसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट पराचा सर, जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि सर, अडानी का नाम तो हमने खाली टीवी चैनलों को खरीदने के लिए सुना था, लेकिन अब जब उन्होंने ही 11 लाख करोड़ देश के खा लिए, इस पर कोई चर्चा नहीं है। कैसे देखते हैं आप?
चर्चा करेगा कौन? ये है बुनियादी मुद्दा, क्योंकि देश के लोगों को, ख़ास तौर पे S C S T O B C और माइनॉरिटीज़ के लोगों को ये बात पता ही नहीं है कि ये कोई शेयर होल्डर्स का जो जो शेयर ख़रीदने वाले हैं उनका नुकसान नहीं हुआ है, ये पूरे देश का नुकसान हुआ है। पूरे देश में हमारे ही पैसे से, मतलब देश की जनता, पहले तो हमें ये समझ लेना चाहिए कि देश की जनता जो है ना, वो देश के सारे एसेट्स, जो जितने भी वसाइल हैं, जितने भी प्रॉपर्टीज़ हैं, उसकी मालिक है बराबर की, एक एक नागरिक। उसका गलत तरीके से, और मुझे ये कहने में कोई गुरेज नहीं है, गलत तरीके से एक परसेंट लोगों ने पचास परसेंट से भी ज़्यादा देश की संपदा जो है अपने कब्जे में कर रखी है। ये करेक्ट फिगर है। तो ये तो गैरकानूनी तरीके से ही हुआ है ना, मगर वो पैसा तो आम जनता का ही है, अगर वो सब में बराबर बंटा जाए तो सब खुशहाल हो जाएंगे। तो कुछ लोगों ने सरकार की मदद से, ब्यूरोक्रेट्स की मदद से बेईमानी करके ये आम जनता का पैसा अपनी तरफ कर लिया। अब शेयर मार्केट इसका एक बड़ा जरिया है जिससे ये सब गड़बड़ घोटाले होते हैं। लेकिन शेयर में जो इंटरेस्टेड हैं वो सिर्फ जो शेयर खरीदते हैं वही हैं। अब वो शेयर जिनके जिन जिन लोगों का नुकसान हो गया वही सिर्फ परेशान है, और वो एक नंबर सिर्फ लाखों में होगा या करोड़ों में होगा, एक दो करोड़ होगा। तो इसलिए ये बातें सामने नहीं आती। लेकिन नुकसान क्या हुआ इससे? एलआईसी ने पैसे लगाए इसमें, अडानी के पास से तो एक भी रुपया नहीं लगा, ये बात आप समझ लीजिए। अंबानी, अडानी और जितने भी ये बड़े-बड़े बिजनेस हाउसेस हैं, इनकी जेब से एक भी पैसा नहीं लगता। ये हमारा ही पैसा जो हम बैंकों में जमाए, जो एलआईसी में जमाए, जो दूसरे जो बड़े-बड़े इदारे हैं जहाँ से ये लोन लेते हैं और जहाँ जिन लोगों को ये ज़बरदस्ती या लालच दे के सरकारों में अपने बड़े रसूख का इस्तेमाल करके शेयर्स खरीदते हैं, वो सब हमारा ही तो पैसा है। तो उस पर किसी का ध्यान ही नहीं रहता। तो ये जब तक मुहिम ये नहीं चलेगी कि अडानी ने जितने भी आज तक आप देखिए सारे एयरपोर्ट्स अडानी ने खरीद लिए, सारे एयरपोर्ट्स एक तरह से गिरवी हैं। अगर आप कोई घर गिरवी रख के कोई लोन लोगे तो घर चला जाता है ना, आपको पता है। गाड़ियाँ कोई लोन लेके लेते हैं तो वो गाड़ी छीन के ले जाते हैं। तो कल को जो जिन बैंकों से लोन लिया है, अडानी साहब तो अपना पैसा साइफन ऑफ करके, जो जनता का ही पैसा है, लोन लिया है और लोन लेके भाग जाएंगे। ये जो पोर्ट्स जो प्राइवेटाइजेशन के चक्कर में इनके पास आए, जो माइंस, जो कोल की माइंस और दूसरी माइंस इन्होंने सरकार में अपने रसूख इस्तेमाल करके लिए हैं, जो ये सब चीज़ें जो हैं वो जनता की हैं, वो सब चली जाएंगी। अब जो ये हिंडनबर्ग की जो अभी ये रिपोर्ट आई है, उसमें समझने की क्या ज़रूरत है कि इसके तीन चार ऑप्शंस हो सकते हैं जो मुझे समझ में आते हैं। पहला ऑप्शन तो उसका ये मुझे समझ में आता है कि ये जो अंबानी साहब हैं उन्होंने ये हिट जॉब करा है। ये ऑप्शंस हैं जो जनता को हमारी इस पे विचार करना चाहिए। ये मेरे सोचे समझे बहुत दिमाग लगाने के बाद जो मैंने एक जो कहते हैं ना इन्फॉर्म्ड ओपिनियन बनाए वो है। ये अंबानी साहब ने, क्योंकि उनके साथ इतनी ज़्यादती हो रही है, वो तो अपने आप को किंग मानते थे ना इंडिया का, तो उनके साथ क्योंकि जब 2019 में अरुण जेटली साहब की डेथ हो गई, तभी से अडानी साहब की ये अस्सी से पचासी परसेंट जो प्रॉफिट या जो जो इनकम हुई है वो उसके बाद से ही हुई है। तो अमित शाह साहब और मोदी जी की, क्योंकि जेटली साहब उनसे सीनियर लीडर थे, भले ही पद पे वो बड़े चले गए थे दोनों, तो उनकी कभी हिम्मत अरुण जेटली साहब से ये नहीं पड़ती होगी तो ऐसे करो तो ऐसे कर देंगे। तो इसीलिए अडानी इतनी शूटअप नहीं हुए और वो अंबानी से छोटे ही रहे। तो अरुण जेटली साहब की डेथ के बाद अंबानी साहब को बुरा तो लग ही रहा होगा कि दुनिया के दूसरे नंबर के, तीसरे नंबर के अडानी बन गए, जो उनके सामने कल के एक छोटे बच्चे थे। तो उन्होंने ये हिट जॉब कराई है, और हिट जॉब इसलिए कराई क्योंकि इन्हीं सब गोरख धंधों से तो अंबानी अंबानी बने थे, तो वो तो सब जानते ही हैं और उनके लोग भी सब जगह मौजूद हैं। तो उन्होंने ये हिट जॉब कराई है। और जो ये कंपनी है ये कोई वो नहीं है जो जिसे कहते हैं विसल ब्लोअर, ये अपने आप में भी इन्वेस्टमेंट करती है और इस तरह की चीज़ें फाइंड आउट करके ये शॉर्ट ट्रेडिंग भी करते हैं और ये शेयर मार्केट के खुद भी प्लेयर्स हैं। तो ये इसमें से भी फ़ायदा भी उठा सकती है ये कंपनी भी। एक तो ये मुझे इसका ये नज़र आता है। दूसरा कि अब सरकार हो सकता है कि जब अमित शाह साहब आज चिदम्बरम साहब की जगह पूरा देश कंट्रोल कर रहे हैं, मतलब फाइनेंशियल वर्ल्ड भी, होम मिनिस्ट्री तो कर ही रहे हैं, कोऑपरेटिव में भी घुस गए हैं वो, कोऑपरेटिव में भी बहुत सारे बैंक्स होते हैं, ये दुनिया को पता होना चाहिए कि अमित शाह साहब ने कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री क्यों ली, उसमें भी पैसे का बहुत बड़ा लेन देन है। और उनके बेटे को क्रिकेट में क्यों इंपॉर्टेंट बनाया, वहाँ भी पैसे का बहुत बड़ा खेल है। तो जब अमित शाह साहब पूरा देश पे फाइनेंशियल जो दुनिया है हमारे देश की, उस पर कब्जा बनाना चाहते हैं। तो हो सकता है अडानी साहब ने ये सोचा अब तो मैं दुनिया का दूसरे तीसरे नंबर का रईस इंसान बन गया हूँ, तो शायद वो बगावत करने लगे हों अमित शाह साहब से, तो सबक सिखाने के लिए ये काम हुआ है उनके साथ। तो अब वो वापस अपनी हैसियत में आके चले गए होंगे उनके चरणों में, तो हो सकता है ये ये भी एक वजह हो सकती है। तीसरी वजह ये हो सकती है कि ये अब इन दोनों को बुलाएंगे और एक बंदर और दो बिल्लियों वाली जो कहानी सुनी है आपने, वो अमित शाह साहब और मोदी साहब इन दोनों को बिठा के इनके बीच में फैसला कराएंगे। लेकिन इन तीनों ही सूरतों में देश का नुकसान होगा, देश की आम जनता का, ख़ास तौर पे गरीबों का नुकसान होगा, जो प्राइवेटाइजेशन की वजह से आप देख रहे हैं हर चीज़ प्राइवेटाइज हो रही है, देश के सारे एसेट्स रेलवे तक बेची जा रही है, देश में हर एक चीज़ प्राइवेटाइज की जा रही है। तो प्राइवेटाइजेशन का जो मॉडल मोदी साहब पेश कर रहे थे कि ये बहुत कामयाब मॉडल है, और उससे पहले की सरकारें भी कर रही थी, इसमें कोई शक नहीं है कि मोदी साहब की गलती नहीं है इसमें। मनमोहन सिंह इसके सबसे बड़े आर्किटेक्ट हैं इस जो पॉलिसी आई है प्राइवेटाइजेशन की। तो प्राइवेटाइजेशन का बेस्ट मॉडल आ गया कि उन्होंने एक झटके में 11 लाख करोड़ का नुकसान कर दिया, तो कौन सी एफिशिएंसी है? इससे अच्छा तो हमारे सरकारी मॉडल जो पुराना चल रहा था, जो जो सारे इंस्टीट्यूट सरकार के काम अंडर काम कर रहे थे, भाई करप्शन तब भी होती थी, लेकिन इतनी बड़ी करप्शन करने की तो हिम्मत किसी सरकारी अधिकारी की नहीं हुई। तो प्राइवेटाइजेशन को रिवर्स करने का अब टाइम आ गया है। तो एक बड़ा एजिटेशन प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ चलना चाहिए, उससे हमारी एजुकेशन भी बचेगी, उससे हमारा हेल्थ केयर भी बचेगा, जो कि सब चीज़ें प्राइवेटाइज हो रही हैं। एम्स तक कल प्राइवेट प्राइवेट हो जाएगा, सारे सरकारी अस्पताल प्राइवेट हो जाएंगे, तो आप कहाँ जाएंगे इलाज कराने, कहाँ पढ़ने जाएंगे जहाँ। तो इसीलिए एक तो इससे हमें ये देश की जनता को प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ एकदम बड़ी मुहिम चलानी चाहिए।
लेकिन आपने आरोप लगाया है कि ये आतंकवाद कार्रवाई के की तरह ये घटना है, लेकिन इसी के साथ साथ आपने ये कहा है कि आप उन्हें खुला चैलेंज करें कि वो आप पर केस करें। लेकिन सवाल तो वही उठता है सर कि जब भी कोई सवाल करने की कोशिश करता है या ज़रा भी आवाज़ उठाता है उसको दबा दिया जाता है। अब सवाल ये आता है कि मीडिया अडानी की इमेज को अभी भी बचाने में लगा है और वो बताने की कोशिश करें कि उन्हें 250 करोड़ का नुकसान हुआ है, जिसकी वजह से वो दुनिया के तीसरे सबसे रिचेस्ट इंसान न रह के सातवें पे खिसक गए हैं। कैसे देखते हैं आप?
देखिए, जो जो क्रिमिनल मीडिया है मेन स्ट्रीम, उससे तो मैं बिल्कुल शिकायत करता ही नहीं, क्योंकि वो तो क्रिमिनल हो चुके हैं और उसमें से अभी एनडीटीवी तो उन्होंने खरीद ही लिया, तो उसके बारे में तो मैं बात ही नहीं करता। मुझे दुख इस बात का है कि बहुत सारे जो सोशल मीडिया पे अपने आप को बड़े बड़े जर्नलिस्ट कहते हैं, वो इस बात को प्रोपोगेट कर रहे हैं कि, और एक तरह से अडानी साहब की मदद कर रहे हैं बहुत ही छुपे तरीके से कि नुकसान अडानी का हुआ। अडानी का कुछ था ही नहीं तो नुकसान क्या होगा, वो तो सब जनता का ही चुराया हुआ पैसा है ना, लोन लोन का ही तो पैसा है। तो पहली बात तो ये कि अडानी साहब का कोई नुकसान नहीं हुआ। दूसरी बात, मैं आतंकवाद की घटना इसलिए इसको कह रहा हूँ, आतंकवाद का एक्शन इसलिए कह रहा हूँ कि सेक्शन 15 जो है यूएपीए का, वो साफ तौर पे कहता है कि कोई ऐसा काम किया जाए जिससे देश की फाइनेंशियल स्थिति को नुकसान पहुँचे, जैसे जाली नोट छापने की। जाली नोट छापने की कितना, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार करोड़, ये तो ग्यारह लाख करोड़ एक झटके में चले गए। इससे कितना बड़ा झटका लगा है फाइनेंशियल देश को। तो इससे बड़ी आतंकवाद की घटना क्या होगी? ये इसलिए मैं इसको कह रहा हूँ। इससे बड़ा ईडी का, पीएमएलए का केस क्या होगा? प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग, ये तो सब अब इस रिपोर्ट में आ गया ना, झूठी या सच्ची। और ये सारे इल्ज़ाम हिंडनबर्ग को छोड़ दीजिए, मैं लगा रहा हूँ, मैं तो इंडिया में ही हूँ ना, मेरे ऊपर केस कर लें, इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि नहीं करेंगे केस। हिंडनबर्ग से तो फिर भी कुछ बैठ के नेगोशिएशन हो जाएगी, वो कह रहा है कि अगर अमेरिका में करो तो अच्छा है, मैं तो कह रहा हूँ अमेरिका में करो या यहाँ करो, मैं ये सारे एलिगेशंस मैं भी लगा रहा हूँ। और मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जो शेयर मार्केट में लोग काम करते हैं, एक बात को समझ लें, शेयर मार्केट धोखाधड़ी ही है। अगर के जो रेगुलेटिंग अथॉरिटीज़ हैं, सेबी है, ईडी है, जो हमारी एनआईए है, ये तीनों एजेंसीज और सीबीआई है, अगर ये तीनों चारों एजेंसीज ईमानदारी से काम नहीं कर रही तो शेयर मार्केट में काम करना, जो ये बिटकॉइंस हैं उसमें काम करना धोखा ही धोखा है। इससे आम शेयर होल्डर्स को नुकसान ही होता है, फ़ायदा उन्हीं को होता है जो लकी होते हैं, वो कुछ टाइम के लिए शेयर खरीद के, जो बहुत कम मुट्ठी भर लोग होते हैं <clears throat> जो लकी होते हैं <clears throat> उनको ही फ़ायदा होता है। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए, क्या सेबी ईमानदारी से काम कर रही है? अगर सेबी ईमानदारी से काम कर रही होती तो ये सब घोटाला हो पाता। क्या ईडी ईमानदारी से काम कर रही है? पॉलिटिकल लोगों को तो ईडी रोज़ जाके रेड कर रही है, सोशल एक्टिविस्ट को रोज़ रेड कर रही है, जिनके पास ज़्यादा से ज़्यादा एक दो करोड़ का ही, जिनके ऊपर एलिगेशन ही एक दो करोड़ों के होंगे। राणा अयूब का एक एग्जाम्पल है, दो करोड़ का ही तो एलिगेशन है उनके ऊपर, तो उनके ऊपर तो पूरी ताकत ईडी लगा रही है।
बिल्कुल।
ये जो ग्यारह लाख करोड़ का हो गया कांड, इसके लिए ईडी भी सो रही है, सीबीआई ने भी कुछ नहीं किया, एनआईए ने भी कुछ नहीं किया कि देश की फाइनेंशियल अर्थव्यवस्था को कितना बड़ा धक्का लग गया। तो अगर आपको ये लगता है कि ये एजेंसीज ठीक से काम नहीं कर रही, तो शेयर मार्केट में और बिटकॉइंस में ख़ास तौर पे और करेंसी ट्रेडिंग में जाने में खतरा ही खतरा है। ये मैं आप लोगों को अपनी तरफ से सलाह दे रहा हूँ, अपनी आंखें खोल के पैसे लगाएं, आपको नुकसान ही नुकसान होगा।
एक आखिरी सवाल मेरा यह है, नीरव मोदी भाग गए और तमाम लोग भाग गए, तो आपको लगता है कि अब देश के सबसे रिचेस्ट जो खिसक कर सातवें नंबर पर आ गए हैं वो भी थोड़े दिनों में भाग जाएंगे और देश की अर्थव्यवस्था और गर्क में चली जाएगी?
भाग कोई नहीं गए, भगा दिए गए। ये कोई भी भागा नहीं है, ये अपने जो असली मालिक हैं या अपने पार्टनर्स हैं उनका नाम खोल देंगे, इसीलिए भगाए गए हैं। ये भी भगाए जाएंगे, जब भागेंगे तो ये भगाए जाएंगे, भागेंगे नहीं है, कोई नहीं भाग रहा। इन्होंने देश की जनता का पैसा लूट के अपने साइफन ऑफ कर दिया है, इनकी कंपनियां डूब जाएंगी, ये तो रईस ही रहेंगे। कोई भी जो ललित मोदी हैं वो बैंक करप्ट अपने आप को दिखा सकते हैं, लेकिन वो किस ऐश और अय्याशी की ज़िंदगी जी रहे हैं। ललित ये जो माल्या हैं, विजय माल्या जी जो हैं, वो क्या ऐश और इशरत की ज़िंदगी जी रहे हैं वहाँ पे। तो इन लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, ये तो देश की जनता, और बहुत सारे लोग हैं, थापर्स हैं, उनको देखिए ना, ये सब लोग इतने बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, ये लोग सब भागे हुए हैं इंडिया छोड़ के। भाग सकते हैं कभी? सबके पासपोर्ट कैंसिल हो जाएंगे। डिप्लोमेटिक तो इतनी अच्छी दोस्ती है मोदी जी की, तो खुद ही बोलते हैं, ऋषि सुनक मेरा दोस्त, जो बाइडन मेरा दोस्त, जो जितने भी देश के जी ट्वेंटी के तो सारे इनके दोस्त हैं, जी ट्वेंटी में तो घूम रहे हैं सारे ये जो भगोड़े हैं। तो फ़ोन करें मोदी जी, कंधे पे हाथ रख के बात करें और मंगा लें इनको अगर मंगाना चाहते होंगे। लेकिन वो आए तो फिर वो तो बताएंगे ना, मैंने तो अमित शाह जी को पैसे दिए थे सारे, वो ये बताएंगे मैंने तो मोदी जी को पैसे दिए थे। ये इंप्रेशन जनता को जाता है, इसको दूर करने के लिए उनको वो वाले फ़ोन करने ही चाहिए जो वो करते हैं, लोगों को बताते हैं ना कि मेरी सब इज्जत करते हैं, दोस्ती है। तो देश की जनता के लाखों लाखों करोड़ रुपए लेके ये गायब हैं। क्या देश की जनता के लिए मोदी जी इतना भी काम नहीं कर सकते कि एक फ़ोन कर दें इन सब कंट्रीज़ वालों को, ये ऋषि सुनक जी को फ़ोन कर दें, जो बाइडन को फ़ोन कर दें, दो ही लोगों से काम हो जाएगा।
बिल्कुल। हमारे साथ मौजूद थे पराचा सर, जिन्होंने इस स्कैम की उन परतों को उठाया है जिसके बारे में बात नहीं हो रही है।